हेलो दोस्तों, आप लोगों का फिर से स्वागत है मेरे एक और नई वीडियो पे। तो दोस्तों, अगर आप pocket fm app को यूज़ करते हो, pocket fm user हो, तो दोस्तों ये वीडियो आपको एंड तक ज़रूर देखना है, क्योंकि दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा आप pocket fm के merits और demerits के बारे में। दोस्तों pocket fm app जो कि बहुत इंडिया का नंबर 1 ऐप है, तो इसके बारे में मैं कुछ अच्छी बातें बताऊंगा और जो इसमें कुछ प्रॉब्लम चल रही हैं जैसे कि demerits, वो भी बताऊंगा। दोस्तों इस ऐप में क्या merits है और demerits है दोनों साथ में बताऊंगा। तो सबसे पहले मैं आपको ऐप को ओपन कर लेता हूं। तो ऐप को ओपन कर लेने के बाद मुझे कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों सबसे पहले इसकी merits की बात करें तो दोस्तों ये जो pocket fm app है इंडिया का नंबर 1 ऐप है। तो दोस्तों ये होता है pocket fm app का merits. और दोस्तों साथ ही साथ मैं ये भी बता दूं तो इसमें जो pocket fm की स्टोरीज़ होती हैं वो दुनिया की बेस्ट स्टोरीज़ भी होती हैं। वैसे ही बाकी सारे प्लेटफॉर्म से pocket fm पे अच्छे होते हैं। तो इसकी जो demerits की बात करें तो दोस्तों इतने बड़े ऐप पर आपको जो कॉइन वाले सिस्टम है वो बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव देखने को मिल जाएंगे, जबकि एक नॉर्मल इंसान या स्टूडेंट जो कि पॉकेट मनी लेते हैं या उन पॉकेट मनी बचा के कॉइन रिचार्ज करते हैं, उनके लिए pocket fm जो कॉइन वाला सिस्टम है वो बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव है। तो दोस्तों इसकी और एक demerits की बात करें तो फिर भी अगर लोग इस पे रिचार्ज करते हैं या कॉइन लेते हैं तो pocket fm app पर ऐसा बग चल रहा है, ऐसा प्रॉब्लम चल रहा है जिसके वजह से उनके पैसे तो कट जाते हैं लेकिन कॉइन भी नहीं मिलते। तो दोस्तों pocket fm की merits की बात करें तो इसके जो स्टोरीज़ हैं, इसके जो क्रिएटर्स हैं, इसके जो आरजेस हैं जो कि राइटिंग एंड आर्टिस्ट होते हैं, वो बहुत ही ज़्यादा यूनिक कंटेंट मतलब यहाँ पे लाते हैं। जो स्टोरीज़ लाते हैं यूनिक स्टोरीज़, वो लोगों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है, जिसके वजह से pocket fm के जो यूज़र होते हैं वो कोई और प्लेटफॉर्म पे नहीं जाते। और साथ ही साथ इनका जो ऑडियो क्वालिटी और इनके जो स्टोरीज़ की एपिसोड होती है वो बहुत ही अच्छी होती है। और दोस्तों यहाँ पे pocket fm पे अगर हम स्टोरीज़ को, कोई एक स्टोरीज़ को यहाँ पे अनलॉक करते हैं तो एक ही स्टोरीज़ में pocket fm बहुत ही ज़्यादा कॉइन ले जाता है जो कि बहुत ही ज़्यादा एक्सपेंसिव होते हैं। और साथ ही साथ दोस्तों pocket fm में ऐसा भी होता है बीच बीच में बहुत दिनों तक क्या होता है ना, स्टोरीज़ को कंटिन्यू नहीं करते, स्टोरीज़ जो होता है अनलॉक नहीं करते और स्टोरीज़ को आगे भी नहीं बढ़ाते। और एक बात दोस्तों, कोई अगर एक यूज़र pocket fm app पे रिचार्ज करता है और उसके पैसे भी कट चुके हैं तो उसको यहाँ पे पैसे नहीं मिलते। साथ ही साथ वो अगर उनको कांटेक्ट करने की सोचता है तो उसका कोई भी मतलब कांटेक्ट ऐसे नहीं है जिससे कि हम उनके साथ कांटेक्ट कर सकें। और साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पे pocket fm क्या करता है ना, अगर कोई मेल करता है तो उसका रिप्लाई भी नहीं करता। जबकि pocket fm app पे बहुत सारा ऐसे अपडेट आया था तो यहाँ पे अगली बार जो था यहाँ पे जो है मेल करने का अपडेट आया था और साथ ही साथ प्रूफ देने का भी अपडेट आया था, लेकिन इससे कोई फ़ायदा नहीं हुआ लोगों का। और दोस्तों pocket fm app की बात करें तो, मेरिट्स की बात करें तो pocket fm app में कोई भी स्टोरी की कमी नहीं है। यहाँ पे आपको हर दिन मतलब ज़्यादातर आपको यहाँ पे नए नए स्टोरीज़ देखने को मिल जाते हैं। साथ ही साथ जो नए स्टोरीज़ हैं वो ट्रेंडिंग पे भी देखने को मिल जाते हैं। आपको यहाँ पे जितना चाहो आप स्टोरीज़ यहाँ पे मतलब सुन सकते हो। लेकिन दोस्तों यहाँ पे क्या है ना, यहाँ पे आपको कॉइन सिस्टम थे, जबकि pocket fm पे पहले पे भी क्या होता था ना, 399 पे आप 1 ईयर तक फ्री में सुन सकते हो। तब pocket fm का जो अपडेट था वो लोगों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आया था। जबकि अभी कॉइन वाले सिस्टम है, स्टोरीज सब अच्छी है, बहुत सारे अच्छे हैं, लेकिन यार कॉइन जो सिस्टम है वो बहुत ही ज़्यादा एक्सपेंसिव pocket fm app पे है, जिसकी वजह से लोग बहुत तरीके ढूंढ रहे हैं pocket fm जो स्टोरीज होता है उसको जुगाड़ लगा के सुनने के लिए। तो दोस्तों देखा जाए तो इस ऐप में बहुत सारे ऐसे अच्छे चीज़ हैं, बहुत सारे एडवांस मतलब स्टोरीज हैं, बहुत सारे अच्छे चीज़ भी हैं और देखा जाए तो बहुत सारे डिमेरिट्स भी हैं। तो मैं शॉर्ट्स में बता के यहाँ पर ख़त्म कर लेता हूँ। जैसे कि दोस्तों ये जो है pocket fm app India का नंबर 1 ऑडियो ऐप है। साथ ही साथ दोस्तों इसके डाउनलोड भी बहुत ही ज़्यादा है और साथ ही साथ दोस्तों इसकी स्टोरीज जो है वो सारे क्रिएटर्स को बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है। इसमें आपको यूनिक क्रिएटर देखने को मिल जाएगा, साथ ही साथ हर दिन आपको अलग अलग स्टोरीज भी आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। तो इस ऐप की जो ऑडियो क्वालिटी है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छे हैं। इस ऐप में आपको मतलब एनिमेशन वीडियो पे भी स्टोरीज देखने को मिल जाएंगे और साथ ही साथ आपको कोई स्टोरीज के बहुत ज़्यादा यहाँ मतलब 1000 से भी ज़्यादा एपिसोड आपको देखने को मिल जाएंगे। तो उसी तरह का दोस्तों यहाँ पे मैं डिमेरिट्स की बात करूँ तो दोस्तों ये जो इंडिया का नंबर 1 ऐप है, लेकिन इसमें कॉइन का जो सिस्टम है वो बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव है। साथ ही साथ दोस्तों इसमें अगर आपके कॉइन को आप रिचार्ज करते हो लेकिन फिर भी आपके जब कॉइन नहीं आते तो इस ऐप में ऐसा अपडेट होना चाहिए कि आपका जो कॉइन है वो आपको लौटा दे, लेकिन ऐसा नहीं होता है। आपका अगर पैसे कट चुके हैं तो आपको कॉइन नहीं मिलते, तो इसका कोई सॉल्यूशन नहीं है। और साथ ही साथ दोस्तों हम अगर pocket fm से ईमेल में बात करते हैं तो हम लोग को कोई भी रिप्लाई नहीं मिलता। अगर pocket fm app के पास हेल्पलाइन नंबर होता तो हम उनसे मेल में हो या कहीं पर बात कर सकते हैं, लेकिन ऐसा इसमें कुछ भी नहीं है। अगर आपके पैसे कट गए तो कट ही गए। तो दोस्तों ये थे आज के pocket fm के merits and demerits. तो आशा करता हूँ pocket fm app पे बहुत ही जल्द 399 वाला जो VIP होता है वो आ जाए। अगर आप सबको 399 वाला VIP चाहिए तो इस वीडियो के नीचे आप कमेंट कर लो, ताकि pocket fm app को भी पता चले कि लोग 399 वाला जो VIP होता है 1 ईयर के लिए वो ज़्यादातर चाहते हैं। तो चलिए दोस्तों आज का वीडियो यहीं तक था। वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो पे, तब तक के लिए टाटा।